हेलो एवरीवन, मेरा नाम सत्य है और आज जिस पोएम को हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं उस पोएम का नाम है Summer Sun और इसे लिखे हैं Robert Louis Stevenson. तो ये पोएम बहुत ही खूबसूरत है। जब मैं इसे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूँगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। पर लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करने से पहले मैं बता देता हूँ ये पोएम है क्या। तो आप इस पोएम का टाइटल पढ़ोगे Summer Sun तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये पोएम किस बारे में है। एग्जैक्टली समर में कैसा सन होता है और सन, सन की क्या-क्या खूबियाँ होती हैं वो पता चलेगा हमें इस पोएम में। बट ये पोएम एक पर्सोनिफिकेशन है। पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है कि जब आप किसी नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग थिंग्स बना दो, मतलब या तो पोएम में लिख के या फिर किसी और तरीके से किसी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग बना लो। तो इस पोएम में हम लोग पढ़ेंगे, अ, बहुत ऐसे, बहुत से लाइन्स है जिससे हमें पता चलेगा कि जो पोएट है वो सन को लिविंग थिंग बना रहा है। अ, एग्जाम्पल में मैं बताता हूँ कि हम लोग इस पोएम के स्ट्रेंजा में पढ़ेंगे, I think second या थर्ड स्ट्रेंजा में, कि खिड़की से ऐसा, ऐसा लगता है सन का रे कि खिड़की के कहीं छेद से वो अपना फिंगर डाल रहा हो। तो ये बहुत ही खूबसूरत है पोएम। जब मैं इसे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूँगा तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आएगी। ओके, तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ। बट स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपके कोर्स से रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर डालता रहता हूँ, तो आपको फ्यूचर में भी हेल्प मिल जाएगी। ओके, अब स्टार्ट करते हैं Stranzawise. Great is the sun and wide he goes through empty heaven without repose, and in the blue and glowing days more thick than rain he showers his rays. तो इस पहले स्ट्रेंजा में जो पोइट हैं वो सन के बारे में जिक्र किए हैं। वो बोल रहे हैं great is the sun and wide he goes. Sun बहुत बड़ा है, ग्रेट है, एंड वाइड ही गोज, और वो पूरा फैल के आगे बढ़ता है। Through empty heaven without repose. यहाँ रिपोज का मतलब रेस्ट है, नीचे दिया हुआ है, मतलब रिपोज का मतलब rest. Through empty heaven without repose, और हेवन तक चला जाता है बिना रेस्ट किए हुए। And in the blue and glowing days more thick than rain he showers his rays. और चमकती हुई दिन में सन जो है अपना रेज को रेन के, रेन जितना मोटा होता है ना उससे भी ज़्यादा मोटा अपना रेज को फैला देता है। तो ये फर्स्ट स्टेंजा में पोएट सन के बारे में जिक्र किए हैं, बता रहे हैं वो कैसे अपना रे, रेज को फैलाता है। Now second stanza, though closer still the blinds we pull to keep the shady parlour cool, Yet he will find a chink or two to slip his golden fingers through. <laughs> तो मैंने पहले ही बताया था कि ये पर्सोनिफिकेशन है, ये पोएम यहाँ पे सन को लिविंग थिंग बना रहा है। तो आप यहाँ देख सकते हो, मैं अभी ये लाइन, ये स्ट्रेंजा एक्सप्लेन करूँगा तो आपका क्लियर हो जाएगा। Though closer still the blinds we pull to keep the shady parlour cool. तो हम लोग जब धूप आता है तो हम लोग अपने घर का जो कर्टेन है खिड़की में उसे लगा देते हैं ताकि धूप ना आए, और यहाँ पे जो रूम है उसके लिए यहाँ वर्ड पार्लर इस्तेमाल किया गया है। To keep the shady parlour cool, अपने जो रूम को पार्लर बताया गया है यहाँ पे। तो कह रहा है कि पार्लर को ठंडा रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, घर पे कर्टेन लगा लेते हैं खिड़की पे जब धूप आती है तो। तो यहाँ पे कह रहा है yet he will find a chink or two. Chink मतलब क्रैक होता है, मतलब अगर हम पर्दा लगा भी देते हैं तो हल्का हल्का गैप तो रहता है ना, तो उसे ये चिंक कहते हैं। तो यहाँ पे पोइट बोल रहा है कि सूरज वो जो छोटा सा क्रैक है ना उसके थ्रू आ जाता है, to slip his fing-, golden fingers through, अपना वो गोल्डन फिंगर वो छेद के थ्रू रूम के अंदर डाल देता है। पोइट जो है यहाँ पर सन के जो रे हैं उसे फिंगर से डिनोट किया है। Now next stanza, the dusty attic spider clad he through the keyhole maketh glad and through the broken edge of tiles into the laddered hayloft smiles. The dusty attic, the dusty attic का मतलब होता है, एटिक का मतलब होता है हर घर में एक स्टोर रूम होता है जहाँ पे हम लोग अपने घर का एक्स्ट्रा सामान रखते हैं। तो वैसे ही इस घर के भी एटिक में डस्टी एटिक जो बहुत गंदा है, स्पाइडर क्लैड मकड़ी का जाला, वहाँ पे मकड़ा जाल लगा लिया है पूरा। ही, ही यहाँ पे सूरज के लिए इस्तेमाल हो रहा है। Through the key hole maketh glad, और जो सन का रे है तो वो की होल के थ्रू जाके उस मकड़ी के जाले पे पड़ता है, तो मकड़ी का जाला का जो मकड़ा है वो खुश हो जाता है। And through the broken edge of tiles into the laddered hayloft smiles. Um, ये समझने के लिए आपको समझना होगा कि हेलॉफ्ट क्या होता है। पहले मैं बताता हूँ। हेलॉफ्ट होता है कि जहाँ पे गाय या फिर घोड़ा को रखा जाता है, घोड़ा को अस्तबल में रखा जाता है, तो वैसे अस्तबल में ऊपर में एक छत रहता है जिसके ऊपर उसके खाने के लिए कुछ पुआल रखे हुए रहते हैं, तो वही पुआल को हे लॉफ्ट, लॉफ्ट कहते हैं, ठीक है, जहाँ पे वो रहते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है जब सन का रे टाइल्स पे पड़ता है, टाइल्स एक चमकीला पत्थर होता है, यूजुअली हम लोग के बाथरूम में लगा हुआ रहता है, तो जब ये रे ऑफ लाइट उस टाइल्स पे पड़ता है, फिर वहाँ से रिफ्लेक्ट होके into the laddered hill of smiles, और वो पुआल में जाकर गिरता है जब रिफ्लेक्शन, तो पुआल देखने में बहुत खूबसूरत लगता है, मानो ऐसा है कि वो हंस रहा हो। अगेन यहाँ पे हमें एक, एक और एग्जाम्पल मिल गया पर्सोनिफिकेशन का। पुआल जो है वो एक नॉन लिविंग थिंग है। पुआल मतलब जो खाता है घोड़ा या फिर गाय, वो पुआल जो है वो नॉन लिविंग थिंग है, और जब उसमें रिफ्लेक्शन मिल आता है सूरज का तो ऐसा लगता है कि मानो वो हंस रहा हो। ओके, आई होप समझ आ गया होगा आपको। Next stanza, meantime his golden face around he bears to all the garden ground and sheds a warm and glittering look among the ivy inmost nook. जब सूरज पूरी तरीके से उग जाता है तो यहाँ पे कह रहा है कि वो अपना गोल्डन फेस चारों ओर फैला देता है। कहाँ कहाँ फैलाता है? He bears to all the garden ground, और सभी गार्डन में उसका रे फैला हुआ रहता है। And shed a warm and glittering look, and shed a warm and glittering look, यहाँ पे शेड हुआ छोटा सा झोपड़ी, कोई झोपड़ी को कहते हैं शेड, वैसा झोपड़ी जहाँ यूजुअली एनिमल्स को रखा जाए तो उसे कहते हैं शेड। तो यहाँ पे कह रहा है and shed a warm and glittering look, तो उस शेड पर जब सूरज की किरणें पड़ती है तो ऐसा लगता है कि वो चमक रहा हो, ग्लिटरिंग कर रहा हो पूरा। Among the ivories inmost nook, यहाँ पे आइवरी एक लत है, लत, ये एक सब्ज़ी है आइवरी, आप सर्च कर लेना। ओके, मैं इमेज दे रहा हूँ यहाँ पे। ओके, देखिए इसे कहते हैं आइवरी। तो आइवरी जो है ये एक लत है, और जहाँ पे लत होता है ना वहाँ पे उसके अंदर पूरा अंधेरा रहता है, क्योंकि सन का जो रे है वो नहीं पहुँच पाता है अंदर तक। पर यहाँ पे है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि वो जो है शेड पूरा ग्लिटरिंग लुक है, बहुत चमक रहा है। Among the ivories inmost nook, और जो आइवरी का जो लत है उसका अंदर तक सूरज का रे जा रहा है। Now last stanza, above the hills along the blue, round the bright air with footing true, to please the child to paint the rose, the gardener of the world he goes. इस लास्ट स्ट्रेंजा में पोइट बता रहे हैं कि जो सन है वो पूरी तरीके से राइज कर चुका है। तो above the hills along the blue, पहाड़ों से भी ऊपर, अलॉन्ग द ब्लू, ब्लू यहाँ पे जो वर्ड है वो समुद्र के लिए इस्तेमाल किया गया है। समुद्र दिखने में कैसा लगता है, ब्लू दिखता है ना, तो इसीलिए यहाँ पे पोइट बोल रहा है along the blue, above the hills, पहाड़ों से भी ऊपर, अलॉन्ग द ब्लू और पूरे समुद्र में, round the bright air with footing true, और फुटिंग ट्रू का मतलब, फुटिंग ट्रू का मतलब होता है steady and balanced way of walking, मतलब जब आप ठीक से चलते हो ना उसे कहते हैं फुटिंग ट्रू। तो यहाँ पे कह रहा है round the bright air with footing true, और पूरे हवा में वो फैल चुका है। To please the child to paint the rose, और बच्चे को मनाने के लिए to paint the rose. To paint the rose का मतलब क्या हुआ? तो जब सुबह होता है, जब सूरज उगता है, तभी ना उसी वक्त ना सारा फूल खिलता है, उससे पहले तो नहीं खिलता। जब तक सन रे नहीं पड़ता फूल में तब तक फूल नहीं खिलता है। तो इसलिए यहाँ पे जो पोएट है वो बहुत ब्यूटीफुल इस्तेमाल किया है यहाँ पे ये word to paint the rose. तो बच्चे को खुश करने के लिए टू पेंट द रोज़, जब मैं, जब सन का रेज उस गुलाब पे पड़ेगा तभी तो गुलाब खिलेगा, तभी बच्चे खुश होंगे। तो बच्चे यहाँ पे जो है वो हम लोग के लिए इस्तेमाल किया है पोएट जो है वो हम ह्यूमन के लिए इस्तेमाल किया है कि बच्चे, मतलब हम लोग जब गुलाब को देखते हैं तो खुश हो जाते हैं। Same the gardener of the world he goes, और गार्डनर ऑफ द वर्ल्ड इसलिए बोला है क्योंकि जब तक सूरज नहीं उगता है तब तक हर चीज़ कोहड़ी कोहड़ी बना हुआ रहता है। आई मीन टू से हम लोग भी सोए हुए रहते हैं, आ, सारा प्लांट्स का जो बर्ड रहता है, बर्ड रहता है वो सब भी रूठा हुआ रहता है, और जब उस पर सन रे पड़ता है तो सभी उठ जाता है, सभी खिल जाता है। हम लोग भी सुबह होते हैं तो उठ जाते हैं। So this was the poem, complete poem. आप मुझे बताइए कैसा लगा आपको, और फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसी तरह के explanation के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। Thank you so much. अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।